नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। bollywood में ही-मैन के नाम से जाने जाने वाले सनी देओल को तो आप जानते ही हैं और bollywood के चहीते एक्टर्स में से एक हैं सनी देओल। उन्होंने हाल ही में अपने बेटे करण देओल की शादी कर दी। आपको बता दें कि करण देओल की शादी की तस्वीरें काफ़ी चर्चित रहीं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो बात चर्चा में रही वह इस शादी में आने वाले मेहमानों की लिस्ट थी। आपको बता दें कि सनी देओल ने अपने बेटे की शादी में Amitabh Bachchan को नहीं बुलाया, यह बात सबसे ज़्यादा चर्चा में रही। तो आपको बता दें कि इस शादी में बच्चन परिवार को ना बुलाने के पीछे सनी देओल और Amitabh Bachchan के बीच में आई दरार, जो कि 29 साल पहले आई थी, उसे माना जा रहा है। आपको बता दें कि एक फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों के आपसी रिश्ते खराब हो गए थे। जब सनी की फिल्म इंसानियत रिलीज हुई तब उनके साथ ही Amitabh के रोल को बढ़ा दिया गया था और सनी देओल के रोल को काट दिया गया था। यही वजह थी कि सनी देओल ने सब चीज़ों को साइडलाइन करते हुए Amitabh Bachchan से व्यवहार को ख़त्म कर दिया और उन्होंने उनके परिवार के किसी भी सदस्य के साथ काम करने से कोताही बरतनी शुरू कर दी। यही वजह है कि Amitabh Bachchan को सनी देओल ने नहीं बुलाया। आखिरकार ये दुश्मनी कब तक चलेगी इसका कुछ पता नहीं। अगर ये जानकारी आपको रोचक लगी हो तो इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।